Welcome back to Anands Automotive guys. Nissan की magnite, जो magnite का फेसलिफ्ट था वो लॉन्च हो चुका है इंडिया में। जल्दी लॉन्च कर दिया क्योंकि फेस्टिव सीजन है, इन्होंने अपनी सेल निकालनी थी तो कुछ ना कुछ तो मार्केट में लॉन्च करना था। इस यही गाड़ी के भरोसे कंपनी चल रही है। अब भी 2020 में लॉन्च हुई थी गाड़ी, 24 में फेसलिफ्ट दे रहे हैं, चार चार साल बाद तो फेसलिफ्ट दे रहे हैं, बहुत लेट है लेकिन ठीक है सीज़न के हिसाब से, उस हिसाब से इन्होंने कर दिया कुछ, वही बहुत है, काइगर की तरह बैठी तो नहीं हुई सिर्फ। तो स्टार्ट करते हैं भाई वीडियो। प्राइस यार इन्होंने कुछ चेंज ही नहीं करा, एक शोरूम पाँच लाख निन्यानवे हज़ार की पहले थी, आज भी वही है। हाँ थोड़े बहुत चेंजेस है वो आपको बाद में बताऊंगा वीडियो में, प्राइस आपको प्राइस आप बाद में बताएंगे, ठीक है। फिलहाल जो सबको ये था भाई क्या चेंज आएगा क्या नहीं आएगा वो बात करते हैं। अब भाई अगर आप गाड़ी देखोगे तो कुछ भी चेंज ही नहीं लग रहा, बहुत ध्यान से देना पड़ेगा। कोई बंदा वैसे magnite किसी ने मान लो कभी देखी हो और एक ये देख ले नई वाली, तो उस, उसको कुछ चेंज ही नहीं लगेगा भाई। कम से कम अगर तुम यार फेस लिफ्ट दे रहे हो, हेडलाइट वगैरह तो चेंज कर दो कम से कम भाई। फेस लिफ्ट में ये ग्रिल चेंज होती है, हेडलाइट चेंज होता है, यही होता है, वही नहीं चेंज करी यार तुमने, सिस्टम ही नहीं समझ आया मेरे को तो। तो बात करते हैं भाई फ्रंट से देखोगे तो हेडलाइट सेम है भाई, डी आर एल्स भी वही सेम है, जो ग्रिल है ना, ग्रिल का डिज़ाइन भी सेम है, बस थोड़ी बड़ी कर दी है भाई। अरे ग्रिल का डिज़ाइन ही चेंज कर देते भाई मेरे, कुछ तो कर लेते यार। तुम चार साल बाद फेसलिफ्ट दे रहे हो, कुछ डिज़ाइन में ही नहीं चेंज करा। बस आगे अगर आप देखोगे तो जो चेंज है भाई सिर्फ बम्पर में चेंज है और ग्रिल बस ये पियानो ब्लैक फिनिश में मिल जाएगी आपको, इतना ही चेंज है, डिज़ाइन वही है। और जिस तरह फॉग लैम्प्स है ना, फॉग लैम्प्स देखोगे तो गाड़ी में बम्पर एक तो बहुत एग्रेसिव दे दिया बम्पर, हाँ बम्पर से बहुत रोड प्रेजेंस बढ़ रही है गाड़ी की। फॉग लैम्प्स इधर प्लेस्ड है ना, जैसे ग्रिल आ रही है ऊपर से बड़ी और फिर नीचे टेपर जा रहे हैं फॉग लैम्प्स, इससे बहुत एग्रेसिव लुक बैठ रही है गाड़ी की। फॉग लैम्प मेरे को बहुत अच्छा लगा। बस फ्रंट में यही चेंज है कि आपको बम्पर रीडिज़ाइन मिलेगा और ये नीचे स्किड प्लेट है ये रीडिज़ाइन मिलेगी और फॉग लैम्प्स की पोजीशन थोड़ी अंदर की तरफ कर दी है बस, और कुछ भी चेंज नहीं है फ्रंट में भाई। इसमें तो मज़ा नहीं आया यार, चार चार साल बाद फेसलिफ्ट निकाले बाद भी तुम्हारा ये हाल है। ये तो तुम्हें हर छः महीने में करना चाहिए जिस हिसाब से तुम इसके भरोसे बैठे हो इंडिया में। और अगर साइड से बात करें तो साइड से भी भैया गाड़ी सेम है, कुछ भी चेंज नहीं है। Only and only newly design sixteen inch के डुअल टोन एलॉय व्हील आ जाएंगे बस। एलॉय व्हील चेंज है साइड से डुअल टोन में, और कुछ भी चेंज नहीं है भाई मेरे। पीछे रियर लुक की बात करें तो बूट लिप बम्पर वगैरह सब कुछ सेम है जो पहले प्री फेस लिफ्ट वाली थी, लेकिन इसमें हाँ कुछ चेंज करें। एलईडी टेल लैंप है ना जो, उसके जो इंटरनल अंदर लाइटनिंग है उसके एलिमेंट थोड़े चेंज कर दिए। एलईडी की अपनी टेल लैंप की शेप वही है, इंटरनल जो अंदर लाइटनिंग एलिमेंट्स है उसकी थोड़ी चेंज कर दी है। मतलब कि ज़्यादा यार कंपनी ने जोर लगाया नहीं कि कुछ करें हम और सेल बूस्ट करें, थोड़ा बहुत मिनिमल चेंजेस है और कुछ खास चेंज नहीं है। अब बात करते हैं इंटीरियर की। इंटीरियर में देखें तो भाई वही सेम लेआउट है, इसमें भी कुछ चेंज नहीं है। हाँ लेकिन ब्लैक एंड ऑरेंज थीम आ जाएगी और एसी वेंट हो गए, स्क्रीन शेप हो गई, स्टेयरिंग व्हील हो गए, सब कुछ सेम है, कुछ भी चेंज नहीं है। और भाई लेकिन एक चीज़ जो मेरे को अच्छी लगी, जो ऑरेंज एलिमेंट्स है डैशबोर्ड के ऊपर हो गए, डोर्स के ऊपर है, सॉफ्ट टच लेदरेट पैडिंग भाई मतलब इस गाड़ी में अंदर लेदरेट पैडिंग में मिल रहा है आपको, हर जगह सॉफ्ट टच मिल रहा है, ये चीज़ बढ़िया लग रही है, जहाँ जहाँ ऑरेंज है, ठीक है। बाकी अगर मैं बताऊँ ना, मेरे को ये इंटीरियर ठीक ही लग रहा है। ऑरेंज यार पता नहीं, एक तो फोटो में लगा रहा है, अब देख के आऊँगा गाड़ी तब बता पाऊँगा। इंटीरियर ऑरेंज कभी ज़्यादा बखने वाला तो नहीं है, बहुत अजीब सा लगे भाई, क्योंकि ना ये कलर स्पोर्ट्स गाड़ियों पे फिर भी अच्छे लगे, इस गाड़ी पे कभी अगर ऑरेंज ज़्यादा चुभने वाला है ना फिर तो मज़ा नहीं आएगा। बाकी फ़ोटो के हिसाब से सही लग रहा है, लेकिन ये ऑरेंज वर्ड यूज़ हुआ ना तो थोड़ा मेरे को लग रहा है कि अच्छा लगे ना लगे, देख देख के बाद पता लगेगा भाई। ये तो हर एक की पसंद है, मैं अपना बता रहा हूँ भाई वैसे। और अंदर सेंटर कंसोल देखोगे वो भी भाई पुराने वाला है, एसी कंट्रोल स्टॉप पे है, वही वायरलेस फ़ोन चार्जर है मिडल में, और बॉटम में स्टोरेज एरिया है, सब कुछ सेम है। और सीट अपनी dual tone black and orange finish में आ जाएगी। और इसमें बस नया यही है कि लेदरेट अपहोल्स्ट्री मिल जाएगी आपको गाड़ी के अंदर, ठीक है भाई। और अगर बात करें इधर आप डैशबोर्ड के अंदर भाई एम्बियंट लाइटनिंग स्ट्रिप मिल जाएगी आपको गाड़ी के अंदर, एम्बियंट लाइटिंग मिल जाएगी और क्रोम एलिमेंट्स मिल जाएंगे आपको गियर नॉब के ऊपर और डोर पैड्स के ऊपर, ठीक है भाई। फीचर एंड सेफ्टी की बात करते हैं तो 8 इंच की टच स्क्रीन आ जाएगी इंफोटेनमेंट सिस्टम की, wireless Android Auto, Apple CarPlay, wireless phone charger, automatic climate control, 4 colour ambient lighting भाई, 4 कलर एम्बियंट लाइटिंग भाई मेरे सस्ती सी लगाए थे, उसमें भी 64 कलर की आ जाती हैं लाइटें, 4 कलर में क्या तुमने निकाला। और 7 इंच की डिजिटल ड्राइवर डिस्प्ले आ जाएगी, ठीक है। और सेफ्टी की बात करें तो सेफ्टी में भाई 6 एयरबैग आ जाएंगे स्टैंडर्ड, ESC आ जाएगा electronic stability control, TPMS आ जाएगा tyre pressure monitoring system, auto dimming IRVM आ जाएंगे, front and rear parking sensor आ जाएंगे और 360 डिग्री कैमरा आ जाएगा, ठीक है भाई। इंजन की बात करते हैं, गाड़ी के अंदर 2 इंजन आ जाएंगे, 1 लीटर नेचुरली एस्पिरेटेड पेट्रोल और 1 लीटर टर्बो पेट्रोल, दोनों ही 1000 सीसी के, एक में टर्बो आ जाएगा और एक नेचुरली एस्पिरेटेड है। नेचुरल एस्पिरेटेड की बात करें 72 PS की पावर, 96 NM का टॉर्क मिल जाएगा आपको। ये गाड़ी 5 speed manual transmission, 5 speed automatic दोनों में आ जाएगी, ठीक है। और इसकी माइलेज की बात करें तो 19.4 की माइलेज है मैनुअल में, नाइनटीन, 19.7 की माइलेज है ऑटोमेटिक में। और अब बात करते हैं टर्बो की। टर्बो में भाई 100 PS की पावर आ जाएगी और टॉर्क की बात करें तो अप टू 160 NM का टॉर्क आ जाएगा भाई गाड़ी के अंदर। ये चीज़ बढ़िया लगी मेरे को, टॉर्क बहुत ज़्यादा दे रखा है, पावर भी अच्छी है, टॉर्क भी अच्छा है। और ट्रांसमिशन की बात करें तो 5 स्पीड मैनुअल ट्रांसमिशन आ जाएगी और गाड़ी के अंदर CVT आ जाएगा। ये चीज़ टर्बो में बड़ी आएगी, आपको नॉर्मल टॉर्क कन्वर्टर ऑटोमेटिक नहीं मिल रही, सीवीटी मिल रहा है, ठीक है। तो अगर ऑटोमेटिक ही ले रहे हो ना फिर तो टर्बो पेट्रोल ले लो, नेचुरली एस्पिरेटेड में ऑटोमेटिक ना लेना, बहुत लैगी है वो इंजन। ऑटोमेटिक magnite मैंने चला रखी है भाई, इससे पहले वाली इंजन तो चलो सेम ही है, पहले और अब वाली में तो कोई फ़र्क है नहीं, वो बहुत यार लैगी सा है इंजन, मज़ा नहीं आता उसको उठा, पिकअप ही नहीं है उसमें। अगर ऑटोमेटिक ले तो टर्बो में ही लेना। और इसकी माइलेज की बात करें तो नाइनटीन पॉइंट नाइन की नाइनटीन पॉइंट नाइन की मैनुअल में माइलेज है और सेवनटीन पॉइंट नाइन की सीवीटी में। अब इसके बाद करते हैं भाई प्राइस की, जो मेन खेल है, जो ये है भाई इंट्रोडक्टरी प्राइस है, आगे कभी बढ़ जाए तो उसका आप कुछ कह नहीं सकते, जो फिलहाल कंपनी ने लॉन्च करा है। आप चार्ट देख सकते हो वेरिएंट वाइज, इनका बेस मॉडल है वीजिया, भाई नाम वगैरह भी चेंज कर दिया इन्होंने वेरिएंट्स के। बेस मॉडल है वीजिया, मैनुअल में ये मैं आपको वन लीटर पेट्रोल वाले की बात कर रहा हूँ, फिर टर्बो की बात करूँगा। मैनुअल में भाई एक्स शोरूम पाँच लाख निन्यानवे हज़ार और ऑटोमेटिक में छः लाख साठ हज़ार, ठीक है। और मतलब यूँ मान लो सिक्सटी थाउजेंड का डिफरेंस है ऑटोमेटिक और मैनुअल में। और वीजिया प्लस आ जाता है मैनुअल में साढ़े छः लाख का, ऑटोमेटिक में आता ही नहीं वीजिया प्लस। फिर आता है सेकंड वेरिएंट एसेंटा, पता नहीं ये क्या प्रोनाउंस करते हैं, अकेंटा करते हैं, एसेंटा करते हैं, वो भाई पता लगेगा अभी। इसका मैनुअल का प्राइस है सेवन लाख फोर्टीन थाउजेंड और ऑटोमेटिक का प्राइस है सेवन लाख सिक्सटी फोर थाउजेंड। फिर अगला वेरिएंट है भाई एन कनेक्टा, बहुत अजीब अजीब से वेरिएंट दे दिया भाई कंपनी ने, जैसे जापान में गाड़ी सेल हो रही हो ऐसा लग रहा है, इंडिया इंडियन वेरिएंट्स लग नहीं रहे हैं। एन कनेक्टा के मैनुअल का प्राइस है seven lakh eighty six thousand, automatic का है eight lakh thirty six thousand. फिर टॉप मॉडल आ जाता है इसका टेकना eight lakh seventy five thousand और nine lakh twenty five thousand automatic में। फिर एक लास्ट टॉप है भाई टेकना प्लस, नौ लाख दस हज़ार एक्स शोरूम मैनुअल, नौ लाख साठ हज़ार ऑटोमेटिक में, पचास हज़ार का फ़र्क आ गया, ठीक है। तो मतलब आप ये देख सकते हो कि ऑटोमेटिक में आपको पचास हज़ार रुपये एक्स्ट्रा देने पड़ रहे हैं मैनुअल से ज़्यादा। अब बात करते हैं टर्बो पेट्रोल की, क्योंकि टर्बो पेट्रोल लेने वाले भी कई जने हैं भाई magnite के। इसमें बात करें तो जो अपना वीजिया वेरिएंट है वो आता ही नहीं टर्बो में, वेरिएंट ही नहीं है वीजिया, बेस मॉडल मिलेगा ही नहीं आपको टर्बो में। ये स्टार्ट होती है टर्बो में भाई असेंटा से, असेंटा में भी मैनुअल नहीं आएगा आपको टर्बो, सिर्फ आपको सीवीटी ही लेना पड़ेगा, नौ लाख अस्सी हज़ार एक्स शोरूम, ठीक है। फिर आ जाता है टर्बो का second variant N Connecta, N Connecta में मैनुअल टर्बो आएगी नौ लाख उन्नीस हज़ार एक्स शोरूम और दस लाख चौंतीस हज़ार सी वी टी। फिर आएगी टेकना नौ लाख निन्यानवे हज़ार एक्स शोरूम, ग्यारह लाख चौदह हज़ार सी वी टी. और फिर आएगी टेकना प्लस दस लाख पैंतीस हज़ार मैनुअल, साढ़े ग्यारह लाख रुपए सी वी टी। तो वन लीटर नेचुरली एस्पिरेटेड है, उसमें आप नॉर्मल से ऑटोमेटिक लोगे तो आपको पचास हज़ार फालतू देने पड़ रहे हैं, लेकिन अगर आप टर्बो में सी वी टी लोगे तो आपको एक लाख पंद्रह हज़ार रुपये ज़्यादा देने पड़ रहे हैं, ठीक है। तो भाई इतना तो यार डिफरेंस आएगा भी सही यार, टॉर्क कन्वर्टर नॉर्मल ऑटोमेटिक सस्ता ही आएगा और सी वी टी महंगा आता है, नॉर्मल सी बात है। ये प्राइस जो मैंने आपको बताया है शुरू की सिर्फ दस हज़ार यूनिट्स के लिए हैं, उसके बाद प्राइस चेंज हो जाएंगे।
तो मेरे हिसाब से यार अपना बेस मॉडल ही ठीक रहेगा यार। बेस मॉडल कई चीज़ें हैं, मेरे को वर्थ नहीं लगता कि टेकना टुकना वेरिएंट्स लिए जाए ग्यारह ग्यारह लाख के एक शोरूम magnite जैसी गाड़ी के, मेरे को एक परसेंट वर्थ नहीं लगता भाई। ये गाड़ी आपकी मेरे हिसाब से जिस तरह पंच का बजट हो गया ना, उस बजट तक ये गाड़ी मेरे को सही बेस्ट लगती है, बहुत बढ़िया वैल्यू फॉर मनी प्रोडक्ट है। लेकिन जैसे ही आप इसके लिए साढ़े सात आठ लाख क्रॉस कर दोगे फिर कोई सेंस नहीं बनती यार इस गाड़ी को लेने की। फिर बहुत बहुत मार्केट में अवेलेबल हैं, बहुत गाड़ियाँ हैं फिर तो। इसको अगर आपका बजट सात आठ का है ना, तब आप अपने उसमें रखो, नहीं तो इसको ना देखो भाई। अगर आप दस प्लस देख रहे हो तो magnite की तरफ जाना भी मत, ठीक है। तो ये अपने कम बजट के लिए जो मतलब वैगनार आल्टो से बढ़ रहा है ना, उसके लिए है गाड़ी, पंच पुंच हो गई जिस तरह। तो फिर अब पंच की बात चल रही है तो इसके राइवल्स की बात कर लेते हैं। एक तो इसकी खुद की सिस्टर रिनॉल्ट काइगर, मारुति की फ्रॉन्क्स होगी, पंच होगी, और ब्रेजा नेक्सोन किया सोनेट, ये ना पता नहीं ब्रेजा नेक्सोन सोनेट वेन्यू शेन्यू हर एक की कंपैरिजन में डली होती है, बंदा क्या कर ले। सेगमेंट ही ऐसा है, छोटी गाड़ियों को भी ये कम्पीट कर रही हैं, बड़ी को भी ये कम्पीट कर रही हैं, सेगमेंट ही ऐसा है भाई ये। फिलहाल मेरे हिसाब से पंच वाले सेगमेंट में आप इसको कंपेयर करो, ये वेन्यू शेन्यू के उसमें ना करो कंपेयर, ठीक है भाई। तो यही वीडियो एंड करते हैं। और भाई अपना सेकंड हैंड सेल परचेज का काम है भिवानी हरियाणा में, कोई भी आपको कॉन्टैक्ट, कोई भी आपको क्वेरी हो तो आप मेरे को कॉन्टैक्ट कर सकते हो। गाड़ी आपने सेल करनी हो, परचेज़ करनी हो, और या फिर अगर आपने ओनरशिप रिव्यू वीडियो बनवानी हो तो आप मेरे को डीएम करो भाई, जो भी आपका एक्सपीरियंस रहा है आपके व्हीकल के साथ वो आप शेयर करेंगे, ठीक है। तो बस चैनल को सब्सक्राइब कर दो और फैला दो भाई वीडियो को।